हेलो एवरीवन, पिछले लेक्चर में हम लोगों ने यूनिट सिस्टम जो है हमारा Estimating and costing का, उसको हम लोग स्टार्ट किए। उसमें हम लोग जाने, पिछले वाले लेक्चर में हम लोग जाने थे कि कैसे हम अपना जो है ब्रिक वर्क को नापते हैं, कैसे हमारा जो है अर्थ वर्क वगैरह जो हो रहा है, एक्सकेवेशन वगैरह हो रहा है या प्लास्टरिंग वगैरह हो, तो उसको कैसे हम लोग, उसके लिए हम लोग कौन सा यूनिट यूज़ करेंगे। तो चलिए आइए हम लोग का आज जो है उसी यूनिट पे बेसिस पे, जैसे हम लोग ब्रिक वर्क के लिए पढ़े, प्लास्टर के लिए यूनिट पढ़े हैं, उसी यूनिट पे एक हमारा न्यूमेरिकल है उसको हम लोग कर लेते हैं। उसके बाद जो हमारा ये एक हेक्टेयर बराबर कितना कितना एकड़ होता है, या आपका मीटर में मीटर स्क्वायर, स्क्वायर मीटर में एक हेक्टेयर कितना होगा, तो वो सब हम लोग बाद में देखेंगे। सबसे पहले अगर जब बात करें तो क्वेश्चन की, क्वेश्चन क्या कहता है, estimate the quantities of a brick work. Brick work का आपको क्वांटिटीज निकालना है and plastering required in a wall four metre long. एक मतलब वॉल दिया हुआ है four metre long, three metre height and thirty centimetre thick. तो आपको एक कोई वॉल दिया हुआ है इस प्रकार से, मान लीजिए कोई आपको एक वॉल दिया है, ठीक, आपको इस प्रकार से कोई एक वॉल दिया है, तो ये जो वॉल है मान लीजिए ऐसे वॉल है, ये आपका वॉल है मान लीजिए। तो ये कहता है ना कि यहाँ से ये जो है ये थिकनेस जो है, ये वाला वॉल की जो ये थिकनेस है, ये थिकनेस कह रहा है ना कि वो कितना है, थर्टी सेंटीमीटर है, ये थिकनेस थर्टी सेंटीमीटर है। और ये जो हाइट है, ये जो दीवार की हाइट है वो कितनी दी हुई है, फोर मीटर लॉन्ग और थ्री मीटर हाइट, मीन्स ये थ्री मीटर हाइट है इसके। और ये जो लंबाई है दीवार का वो कितना है, वो दिया आपको चार मीटर लॉन्ग। अब आगे कहता है हमें कि calculate the cost if the cost of a brick work is R S three hundred twenty metre cube, means एक मीटर क्यूब के लिए आपको तीन सौ बीस रुपए लगता है। मतलब एक मीटर क्यूब आपके पास ब्रिक है, एक मीटर क्यूब कहने का अर्थ है कि पांच सौ ब्रिक है। अब पांच सौ ब्रिक को जोड़ने के लिए आपको जो मिस्त्री वगैरह सारा चार्ज लग रहा है वो लगता है थ्री ट्वेंटी का। मतलब एक मिस्त्री आया, वो आपके घर में काम कर रहे हैं, आपके पास पांच सौ ईटा था और जब वो काम करने ला, आपने बोला वर्क चार्ज एस्टेब्लिशमेंट के तौर पे हम आपको रुपए देंगे, मतलब जितना काम कीजिएगा उतना रुपए देंगे। तो एक मीटर क्यूब को जितना देर लगाने में लगा तो आपने देखा कि उसका जो रेट बैठा ना, तो वो थ्री ट्वेंटी रुपीज बैठा पर मीटर क्यूब। एक मीटर क्यूब लगाने में उनको थ्री ट्वेंटी रुपीज देना पड़ रहा है। और जो प्लास्टर करने को आए तो प्लास्टर तो हमारा मीटर स्क्वायर में होता है, तो वो एट पॉइंट फाइव पर मीटर स्क्वायर होगा यहाँ पे। 8.5 पर मीटर स्क्वायर आपको जो है वहाँ पे रेट आपका फिक्स हुआ कि प्लास्टर एक मीटर स्क्वायर अगर जब हम प्लास्टर करेंगे तो साढ़े आठ रुपया लेंगे। तो चलिए आइए हम लोग एक्चुअली में देखते क्या है कि कैलकुलेट करने का रहा है कॉस्ट कॉस्ट ही कैलकुलेट करने का रहा है। तो cost for the case of brick work और cost for the calculation of किसके लिए? प्लास्टरिंग वर्क तो और plastering at two faces of wall करना है मतलब अंदर भी बाहर भी। हमें ये नहीं कहा गया है कि उसकी थिकनेस वगैरह क्या है तो हम लोग सेम थिकनेस को लेके बना लेंगे। अब देखिए, सबसे पहले अगर जब हम लोग वॉल्यूम यहाँ पे क्या है, इस यहाँ पे इसको देखें तो मीटर क्यूब, एक मीटर क्यूब के लिए तो मीन्स अब ब्रिक वर्क है तो पहले हमको वॉल्यूम निकालना पड़ेगा। तो इस केसेस के लिए आपको वॉल्यूम ऑफ़ ब्रिक क्या हो जाएगा? Volume of brick work, brick नहीं, वॉल्यूम ऑफ़ ब्रिक वर्क होगा, क्योंकि आपने यहाँ काम कर रहा है, आप आप काम कर रहे हैं, volume of brick work, volume of brick work कितना हो जाएगा? तो चार मीटर लॉन्ग है, उसके बाद कितना है? थ्री मीटर हाइट है, और क्या है? Thirty centimetre, zero thirty centimetre को हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे तो मीटर में आ जाएगा। ये कितना हो जाएगा? अगर हम इसको यहीं पे कैलकुलेट कर लें तो जीरो पॉइंट थ्री, ये भी मीटर। तो अब इसको हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कितना होता है देख लेते हैं। तो इसको अगर जब देखें तो वो कितना है? Four into three into zero point three, वो कितना आ जाएगा हमारा? थ्री पॉइंट सिक्स। तो हमारा जो वॉल्यूम आया three point six metre cube आया, ये मीटर, ये मीटर, ये मीटर, तो मीटर क्यूब क्या हो गया आपका? Volume of brick brick work आया। अब जो है कॉस्ट कैलकुलेट करना है, calculate cost of brick work अगर हम लोग देखें तो cost of brick work, cost of brick work अगर जो देखें तो वो क्या है? एक मीटर क्यूब के लिए R S three hundred पर मीटर क्यूब, यहाँ पे पर metre R S three twenty पर मीटर क्यूब है, तो कितना मीटर क्यूब? एक मीटर क्यूब के लिए थ्री ट्वेंटी, तो थ्री पॉइंट सिक्स मीटर क्यूब के लिए इंटू थ्री पॉइंट सिक्स, तो ये आर एस में कितना हो जाएगा? थ्री ट्वेंटी से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये हो जाएगा eleven hundred fifty two rupees, means one thousand one hundred fifty two rupees जो है आपको आ, आपको जो है देना होगा, तब आपका जो ये वर्क पूरा हो जाएगा जितना आपने दिया है, ये वॉल आपका कंप्लीट हो जाएगा ब्रिक के द्वारा। अब ये वॉल लगा लिए, अब इसको हम लोग प्लास्टर करने जा रहे हैं। तो प्लास्टर का यूनिट क्या होता है? मीटर स्क्वायर होता है। तो हम लोग जो है इसके थिकनेस से हमको तो कोई लेना देना है नहीं, लेंथ और ब्रेथ ही देखेंगे। तो अब अगर जब हम लोग बात करें इसमें प्लास्टरिंग के लिए, एरिया ऑफ प्लास्टरिंग वर्क, Area of plastering work क्या हो जाएगा कि कितना आपका लेंथ है और कितना ब्रेथ है, मतलब दीवार का, तो उसी के द्वारा हो जाएगा ना। हमको इसी थिकनेस से क्या लेना देना, कितना मोटा रख रहे हैं वो बात तो हमें नहीं कहा गया है। हमें कितना लंबा और चौड़ा मतलब जो है हम लोगों को प्लास्टर करना पड़ेगा एक किसी वॉल का, तो वो कितना लंबा और चौड़ा, अगर जो देखें लंबाई और चौड़ाई इसकी फोर इंटू थ्री, तो फोर इंटू थ्री ये भी मीटर में, ये फोर मीटर में और ये इंटू थ्री मीटर में, तो ये हो जाएगा twelve metre cube, twelve metre square, sorry twelve metre square. तो ये एक फेस के लिए ट्वेल्व मीटर स्क्वायर। तो total area of plastering work क्या हो जाएगा, total area, area of plastering work, plastering work वो क्या हो जाएगा, दो faces, four two faces, two faces. तो अगर दोनों फेस की बात करें तो टू इंटू ट्वेल्व हो जाएगा, वो हो जाएगा ट्वेंटी फोर मीटर स्क्वायर। और टोटल कॉस्ट अगर बात करें, total cost for plastering work, हमें लास्ट में कहाँ तक जाना है कि कॉस्ट पे जाना है, तो कॉस्ट क्या है हम लोगों को दिया हुआ है देखिए, तो 8.5 पर मीटर स्क्वायर एक मीटर स्क्वायर के लिए, पर मीटर कहने का अर्थ है कि 8.5 एक मीटर स्क्वायर के लिए, एक मीटर के लिए 8.5, अ, जो रुपीज लगाया तो हमें कितना 24, तो 24 इंटू एट पॉइंट फाइव कर देंगे तो कितना हो जाएगा, ये कितना होता है इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं हम लोग, 24 इंटू एट पॉइंट फाइव, तो ये हो जाएगा आर एस टू हंड्रेड फोर rupees. ये दो सौ चार रुपये आपका लगा प्लास्टर करवाने में और ग्यारह सौ बावन लगा आपका जो है ईंट वगैरह जो आप लगवा रहे हैं उसके लिए। आइए हम लोग इसको हम लोग देखते हैं। एक मीटर, एक हेक्टेयर होता है, एक हेक्टेयर, एक हेक्टेयर बराबर हो जाता है, मैं थोड़ा सा इसको मिटा देता हूँ, चलिए आइए। एक हेक्टेयर की बात करें तो एक हेक्टेयर कितना होता है, एक हेक्टेयर की बात करें तो एक हेक्टेयर होता है ten thousand metre square, ten thousand metre square का एक हेक्टेयर होता है और एक हेक्टेयर में दो दशमलव चार सात एकड़ होता है। ठीक, एक बात हमें बताइए, आप देखे होंगे ना कि मेरा जो स्कूल है वो 200 एकड़ में बसा हुआ है। सैनिक स्कूल कुंजपुरा लगभग लगभग 250 एकड़ में बसा हुआ है। तो 250 एकड़ कहने का क्या अर्थ है? हम लोग तो जनरल टर्म्स में भाई बीघा वगैरह जानते हैं कि कितना, क्या, कितना बीघा में तुम, तुम्हारा स्कूल है, तुम्हारा कॉलेज है, ऐसे बोलते हैं ना। तो वो हम लोग हेक्टेयर और हम लोग बीघा को बाद में देखेंगे या कट्ठा वगैरह को उसको हम लोग बाद में देखेंगे। अगर जब बात करें हेक्टेयर की तो वो होती है टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर बराबर होता है एक हेक्टेयर। एक हेक्टेयर हो गया। वन किलोमीटर की बात करें तो वन किलोमीटर होता है कितना हमारा? वन थाउजेंड मीटर होता है ना जी, one thousand metre. One thousand metre को अगर जो सेंटीमीटर में इसको हम लोग कन्वर्ट करें तो वो कितना हो जाएगा? हंड्रेड हो जाएगा। एक मीटर, यह मीटर है तो मीटर के बदले हंड्रेड कर देंगे तो सेंटीमीटर आ जाएगा। वन पे ट्रिपल जीरो पहले से था, अब डबल जीरो एक और आ गया, तो ये सेंटीमीटर में हो जाएगा। अब एक सेंटीमीटर बराबर कितना होता है? टेन एम एम। आप ना प्लीज ये सारे चीज को आप देखने से पहले जो भी मैं, मैं, मैंने बताया बहुत पहले, एक मेरा यूनिट एंड कन्वर्जन का मेरे प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे यूनिट एंड कन्वर्जन देखिए, वहाँ से आप इसको टोटल समझिए। बहुत आसान है, बहुत आसान है इसको समझना, जिंदगी भर आप नहीं भूल पाओगे ये चीज़ को। मतलब जो ये सेंटीमीटर मीटर हेक्ट जो आप ना हेक्सा डेक्सा करते रहते हैं वो सारा चीज़ आपका वहाँ पे दूर हो जाएगा। ठीक, तो आप ना यहाँ पे देख लो, ये सेंटीमीटर हो गया, आप यहाँ पे एम एम करने जा रहे हैं तो एक जीरो अब इसमें क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। दो दो चार दो छः दो दो चार तीन तीन दो पाँच एक छः लगेगा, ये हो जाएगा एम एम में। अब अगर जब बात करें एक मीटर स्क्वायर की, तो एक मीटर स्क्वायर कहने का अर्थ है, इसको हम लोग एक मीटर स्क्वायर को ऐसे लिख सकते हैं, एक मीटर गुना एक मीटर लिख सकते हैं ना। एक मीटर के लिए सेंटीमीटर लिख लिए, इस मीटर के लिए सेंटीमीटर लिख लीजिए। एक मीटर बराबर हंड्रेड सेंटीमीटर और इंटू इसमें भी एक मीटर के लिए हंड्रेड सेंटीमीटर। तो अब बताओ टोटल कितना हो गया, इस दोनों को मल्टीप्लाई करो तो वन पे कितना जीरो आ जाएगा, दो यहाँ से दो यहाँ से, एक दो तीन चार सेंटीमीटर स्क्वायर। तो आप अगर जो कहीं पे आपको न्यूमेरिकल में सब चीज़ सेंटीमीटर स्क्वायर में दिया हुआ है और आपको जो है कहीं पे मीटर स्क्वायर में दिया, तो वहाँ पे आप कन्वर्ट कर लोगे ना सेंटीमीटर स्क्वायर में, तो इस तरीके से। अब बात करें एक किलोमीटर का, तो एक किलोमीटर स्क्वायर की बात करें तो किलोमीटर को हम लोग मीटर में, एक किलोमीटर का रोड होता है मतलब एक हज़ार मीटर होता है। तो एक हज़ार मीटर कहने का अर्थ है आपका कि एक किलोमीटर स्क्वायर को इस तरीके से हम लोग पहले लिख सकते हैं, इस ऐसे बताइए, one kilometre into one kilometre, तो ये कितना हो जाएगा, ये वन किलोमीटर को अगर जब मीटर में देखें तो ये हो जाएगा वन थाउजेंड इंटू वन थाउजेंड, यहाँ भी मीटर यहाँ भी मीटर, ये क्या हो जाएगा वन पे तीन तीन छः जीरो, ये मीटर स्क्वायर ये होगा क्या? अब एक आप यहाँ पे देखो, अगर जहाँ आप एक किलोमीटर स्क्वायर में कितना हेक्टेयर आएगा, एक किलोमीटर स्क्वायर कहने का अर्थ है कि एक मीटर आप रोड ना इस साइड चल लो, ठीक, एक, एक किलोमीटर स्क्वायर कहने का अर्थ है एक किलोमीटर रोड में आप ऐसे चल लो, मान लो यहाँ पे आपका एक किलोमीटर ऐसे खत्म हो गया, यहाँ से फिर एकदम सीधा पकड़ो और एक किलोमीटर फिर इधर जाओ और यहाँ से आप एक स्क्वायर बना लो, इस प्रकार से एक स्क्वायर बना लो, जैसे आप स्क्वायर जानते हो ना, रेक्टेंगल स्क्वायर, वैसे स्क्वायर बना लो। तो ये जो एरिया आया, ये जगह आया ना, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, मीटर स्क्वायर, ये किलोमीटर स्क्वायर, स्क्वायर मीटर, मतलब ये एरिया को। तो अगर हम लोग अगर एक हेक्टेयर को देखें, अगर जो इसको हम लोग टेन थाउजेंड मीटर से डिवाइड कर दें, यहाँ पे देखिए टेन थाउजेंड से हम लोग इसको डिवाइड कर दे रहे हैं, तीन जीरो ये तीन जीरो एक जीरो ये सात, तो हंड्रेड एक किलोमीटर स्क्वायर में बोल सकते हैं यहाँ से कितना हो जाएगा हंड्रेड। ये इसके लिए किए थे हम लोग, किसके लिए, हेक्टेयर के लिए। एक हेक्टेयर में इतना मीटर स्क्वायर, तो इतना मीटर स्क्वायर में कितना हेक्टेयर, तो इतना हेक्टेयर। याद रखिएगा एक किलोमीटर स्क्वायर का जो है हम लोग का हंड्रेड हेक्टेयर होता है। अब पांच माइल होता है। आप गांव घर में बहुत देखेंगे, मेला वगैरह पहले जाते थे बहुत, दादी हम लोग की कहानी सुनाती हैं तो उसमें बताती हैं वो कि ना हम लोग दो कोस तीन कोस पैदल चले जाते थे। कोस क्या होता है, बोलते हैं ना को, कोस जाते हैं, तो हम लोग उसको माइल में देखते हैं। तो पांच माइल बराबर होता है आठ किलोमीटर, पांच माइल बराबर होता है आठ किलोमीटर। तो एक माइल बराबर कितना हो जाएगा, आठ बटा पांच किलोमीटर होगा। अरे केजी लिख दिया, सॉरी भाई, एट बाय फाइव किलोमीटर होगा। तो एट बाय फाइव को अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो ये कितना हो जाएगा, हम लोग बोलते हैं ना जनरल में मान के चलता था डेढ़ या डेढ़ से थोड़ा ज्यादा होता है, डेढ़ से थोड़ा ज्यादा, डेढ़ किलोमीटर से थोड़ा ज्यादा होता है एक mile, one point six, one point six kilometre. मतलब अगर जब आपकी दादी तीन कोस जाती थी, तीन माइल जाती थी, तो it means sixteen, one point six into three, four point eight kilometre वो पैदल मेला चले जाती थी। ठीक, अब एक ये क्या है, एक गैलन, एक गैलन तेल लेने चले जाते हैं कहीं पे पेट्रो-, पेट्रोल पंप पे डीजल लेने गए, बोले एक गैलन ले लेना। एक गैलन में जब देखे तो हमें कितना अट रहा है, फोर पॉइंट फाइव फोर सिक्स। एक गैलन में कितना लीटर होगा, तो फोर पॉइंट फाइव फोर सिक्स, मतलब साढ़े चार से थोड़ा सा ज्यादा लीटर। तो एक लीटर में कितना गैलन आ जाएगा ये बताइए। तो ए, इतना लीटर में चार दशमलव पाँच चार छह लीटर का एक गैलन होता है।
तो एक लीटर का कितना हो जाएगा? One one by four point five four six gallon नहीं हो जाएगा। तो इसको अगर जब हम लोग देखें तो वो कितना हो जाएगा? One by four point five four six हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा? Zero point two one nine nine. ठीक? तो ज़ीरो पॉइंट टू टू भी ले सकते हैं हम लोग। तो ज़ीरो पॉइंट टू टू ये गैलन हो जाएगा। ये हो गया। अब एक बीघा आया। ये देखिए, ये मैं आपको अलग से समझाता हूँ। अब ज़मीन वगैरह देखे होंगे बहुतों आदमी को कि बोलता है मेरे पास इतना ज़मीन है, एक बीघा, दो बीघा, ऐसे करके बोलता है दस बीघा है, पंद्रह बीघा है, ऐसे बोलता है। तो एक बीघा कहने का क्या अर्थ होता है? एक बीघा बोलने का क्या अर्थ होता है? एक बीघा का मतलब होता है कितना, एक बीघा में कितना कट्ठा हो जाएगा? बीस कट्ठा होता है, कट्ठा। और बीस बीस कट्ठा हुआ तो एक कट्ठा में, एक कट्ठा में बीस धूर होता है, ठीक। और ये बीस धूर है ना, एक कट्ठा ये करीब करीब आपको तीन सौ अड़तीस दशमलव सिक्स थ्री मीटर स्क्वायर होता है, ठीक ना। ये अगर जो स्क्वायर मीटर में एक कट्ठा को नापेंगे हम लोग कितना होगा, तो वो हो जाएगा तीन सौ अड़तीस दशमलव छह तीन मीटर स्क्वायर। कहने का अर्थ है कि एक कट्ठा जमीन है आपके पास, तो आपके पास ना तीन सौ अड़तीस दशमलव सिक्स थ्री मीटर स्क्वायर होगा। अब ये तीन सौ अड़तीस किसी चीज का जो है मल्टीपल्स है, उसका लेंथ और ब्रेथ आपको पता चल जाए तो आप वहां से क्या करोगे कि उस जगह का आप ना एरिया निकाल लोगे कि कितना होगा। तो आपका ये तीन सौ अड़तीस दशमलव छह सिक्स थ्री मीटर स्क्वायर आया। अब इसको अगर जब हम देखें एक बीघा में कितना मेरा ये मीटर स्क्वायर आएगा, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, बीस धूर या एक कट्ठा में इतना, तो बीस के बीस कट्ठा के लिए कितना हो जाएगा, तो हम लोग इसको देख लेते हैं तीन सौ अड़तीस दशमलव सिक्स थ्री इंटू ट्वेंटी, ये आ जाएगा six seven seven two point six metre square. मतलब कहने का अर्थ है एक बीघा में इतना मीटर स्क्वायर जो है आपको क्या है एरिया एक्युमुलेटेड रहता है। एक बीघा तो इतना हो गया। अब देखो ये जो इतना मीटर स्क्वायर है, अगर जब हम लोग देखें एकड़ एकड़ दो दशमलव चार सात एकड़ का, दो दशमलव चार सात एकड़ का कितना होता है? दस हजार मीटर स्क्वायर होता है। तो एक एकड़ में कितना मीटर स्क्वायर होगा उसको हम लोग देख लेते हैं। तो इससे आपको ये पता चल जाएगा कि एकड़ बड़ा होता है या किसी का बीघा बड़ा होता है। तो दो दशमलव चार सात, तो ये हो जाएगा, देखिए चार जीरो चार आठ दशमलव पाँच आठ मीटर स्क्वायर। ये इतना एक एकड़ में इतना मीटर स्क्वायर जमीन आपका एकुमुलेटेड रहता है। और ये एक बीघा में कितना हो गया, six seven seven to दशमलव सिक्स मीटर स्क्वायर जो आपका जमीन रहता है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि आपका जो है एकड़, एकड़ जो एक एकड़ जो है इतना है और एक बीघा जो इतना है, तो बीघा बड़ा हुआ कि एकड़, तो जाहिर सी बात है आपका बीघा बड़ा है, क्योंकि मीटर स्क्वायर में आप वैल्यू देखो तो आपका बीघा क्या है, बड़ा है। अब आगे और बताता हूं, ये तो हो गया एक kattha बराबर बीस धूर, ठीक। तो ये हो गया तीन सौ अड़तीस, ये यहां तक लिख लिए। बीस धूर को जब आप मिलाएंगे, एक धूर पहले ले, क्योंकि एक kattha के बराबर बीस धूर, ऐसे समझिए एक kattha में, एक Bigha में बीस kattha, एक kattha में बीस धूर, और एक धूर में, आ, जैसे बीस, एक kattha में बीस धूर, तो एक धूर में कितना, बीस धुड़की हो जाता है, और एक धुरकी में बीस छुड़की होता है। बीस धूर, एक धूर बराबर होता है ट्वेंटी धुड़की, धुड़की, और एक धुड़की बराबर होता है बीस छुड़की। ये, ये बहुत ही ज़्यादा हो जाता है इस समय, मतलब ये नहीं है, कहीं पे यूज़ नहीं होगा आपका, ये kattha तक ही सीमित सीमिटेड रहता है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग धूर तक आता है, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ता है। तो यहाँ से आप लोग क्या सीखे कि मतलब ये जो हम लोग जनरल जो गांव में कहीं पे जा चले जाते हैं तो उसको हम लोग जैसे देखते हैं कि कोई यूनिट वगैरह बोल देता है गांव घर में कि एक kattha ज़मीन है, इतना ज़मीन है, तो आप ना अंदाज़ा लगा सकते हो एक मीटर स्क्वायर है, इतना स्क्वायर मीटर का एक Bigha होता है, तो एक kattha में कितना ट्वेंटी से आप डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा, three three eight point six three metre cube square आ जाएगा। तो अगर जो आपको लैंड वगैरह का, मैं सोच रहा हूँ कि मैं एक वीडियो इस पे भी अपलोड करूँ कि आपका इरेगुलर शेप रहता है, ऐसा तो नहीं है ना कि आपको एक रेक्टेंगुलर शेप जमीन मिल गया, या स्क्वायर शेप मिल गया, या सर्कुलर शेप मिल गया, आप फार्मूला जानते हो और तुरंत फार्मूला लगाए और एरिया आपने मालूम किया और वहाँ एरिया से आपने Bigha का वगैरह का ये चीज़ मीटर स्क्वायर देख लिया और जो है आपने बता दिया कि मेरे पास इतना kattha ज़मीन है। तो ऐसा तो नहीं होता है, क्योंकि आपका ज़मीन ना इरेगुलर शेप में होता है, तो उसको जो है ना हम लोग क्या करते हैं कि जैसे आपका अगर जो इरेगुलर शेप ऐसे ऐसे है, कर्व वगैरह को छोड़ा के, कर्व का थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, अगर कर्व नहीं है आपका खेत इस तरीके से है तो यहाँ से ना एक ट्रायंगल ले लेंगे उस तरीके से, फिर यहाँ से एक ट्रेपिजियम टाइप का, इस टाइप से हम लोग जो है बांट के बनाते हैं, उसका एरिया निकालते हैं। तो सोचे हैं कि मैं उस पर भी एक वीडियो डालूं। तब तक जो हमारा Estimating and costing चल रहा है तो हम लोग इसको ही पहले कंटिन्यू करते हैं, ये पहली प्रायोरिटी है हम लोगों की, और स्टील भी। तो इस लेक्चर में इतना ही, आगे के लेक्चर में जो हम लोग और भी जो यूनिट्स, रेट्स वगैरह सारा चीज़ आएगा उसको हम लोग एक बाय एक देखेंगे, या अगर जो न्यूमेरिकल होगा एक और तो हम लोग न्यूमेरिकल करेंगे। इस लेक्चर में इतना ही, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।